हेलो गैस मेरा नाम है वैसर मैं आपका वेलकम करता हूँ आपने यूट्यूब चैनल फोपिकपर्ट आज का मारा टॉपिक है हाओ तो साइट और रिप्लाई एंग इमेल आज बहुत ही असान है तो आज शुरू करते हैं तो इसके लिए सिंप्लि आपने गूगल खोम अपन करना है तो यह उसके बास इंप्लि आपने साइट बार में टाप करना है gmail.com हो गर यह दिके है हैं मारा gmail home page सुबization आप कर ने के लिए गैयर आप आइकन देखिें सेक्ट्यक्त 클eyle के आओ मिला सब्हुत करें का 1 और यह पर आप अंचे उस्णे आए ने इसक्ट आए कि वालrices पर क्लॉक करें लोगा स्ट्वार्यस पर क्लिक करें अनलोट को तो यहां पर आप और आप आप कंड गे में अपर आए smr आपने क्या करना है, इसको simply turn on करना है, so simply यह option चेक करें, application responder on, so guys यहाँ पर आप option देखते हैं, first date, so simply आप यहाँ से first date set करें, जैसे कि मैं set करूँगा, 28, so then last date, so last date set करने के लिए simply आपने यह box चेक करने है, last date का, और यहाँ से last date चेक करें, मैं यह कर रहाँ, अगर अगर आप auto reply set करना चाहते हैं, lifetime के लिए, तो simply आप यह option अंचेक कर दें, लेकिन अगर आप कुछ टेस्क के लिए चाहते हैं, तो simply इस option को चेक करें, यहाँ पर यहाँ पर आप option देखते हैं subjectly, so simply यहाँ पर subject add करें, मैं कर रहा हूँ, customer's code, तो गयद यहाँ पर आप अपना message type करें, जो आप reply में send करना चाहते हैं, जो भी content जो आप add करना चाहते हैं, और उसके बाए यहाँ पर option देखते हैं, only send or respond to people in my contact, तो गयद आप simply यह option भी check कर सकते हैं, तो उसके बाए यहाँ पर आप option देखते हैं, save changes, तो simply save changes पर क्लिक करें, और गयद जो आपका auto reply है, वो set हो जागी, तो गयद आप देखते हैं, हमने auto reply सेट कर लिया है, Gmail में, तो गयद मैं उम्मीद करता हूँ, आपको यह video informative लगी होगी, तो गयद अगर आपको यह video चल लगी तो please video को like करें, और हमारे channel 4P को subscribe करें,